हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं दीपक। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं, मैंने top 100 one word substitution की एक सीरीज चलाई थी जिसमें मैंने आपको Part-1 दे दिया है। Part-1 में मैंने आपको 10 इंपॉर्टेंट वन वर्ड substitution कराए थे। तो आज हम पार्ट सेकंड में आ, फिर और 10 पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं पहला है हमारा eleventh number, science of the races of mankind, यानी कि जो मानव होते हैं उनके रैशेस की जो स्टडी की जाती है उसको क्या बोला जाता है, ठीक है। तो उसको हम बोलते हैं ethnology. Option number C is the right answer, ethnology, ठीक है। अब हम एक एक करके और ऑप्शंस को भी देख लेते हैं। जीनियोलॉजी, जीनियोलॉजी का मतलब होता है किसी व्यक्ति विशेष के जो है परिवार के बारे में जो उसकी हिस्ट्री होती है उसको हम जीनियोलॉजी बोलते हैं। एपिस्टेमोलॉजी, एपिस्टेमोलॉजी का मतलब होता है ज्ञान मीमांसा। ज्ञान मीमांसा का मतलब वो व्यक्ति जो सोचते विचारते हैं उनको हम एपिस्टेमोलॉजी के अंदर रखते हैं। उसके बाद ऑप्शन नंबर डी है सोशियोलॉजी। सोशियोलॉजी का मतलब आप जानते ही हैं समाज शास्त्र होता है जिसमें हम समाज के बारे में स्टडी करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है हमारे पास twelfth, detaining and confining someone, यानी कि किसी को पकड़ना, हिरासत में लेना और उससे फिर क्या करना, कन्फाइन करना, ठीक है। तो आप देखते होंगे जैसे कि पुलिस वाले चोरों चक्कों को क्या लेते हैं, अपने हिरासत में लेते हैं और फिर उनसे क्या करते हैं, पूछताछ। तो उसी के बारे में हम आ, मतलब कौन सा वन वर्ड substitution उसके लिए करेक्ट रहेगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, interrogation. Interrogation का मतलब भी होता है कि किसी को हिरासत में लेना और उससे पूछताछ करना, ठीक है। ऑप्शन नंबर आप एक देख सकते हैं, option number A interruption. Interruption का मतलब होता है कि रुकावट, किसी काम में रुकावट डालना, इंटरप्शन उसको बोलते हैं। ऑप्शन नंबर सी आप देख सकते हैं इंटरमेंट। इंटरमेंट का मतलब होता है जो कब्र आप देखते होंगे, यानी कि जो डेड बॉडीज को दफनाने की क्रिया होती है उसको इंटरमेंट बोला जाता है। एंड ऑप्शन नंबर डी जो है इंटर्नमेंट। इंटर्नमेंट का मतलब होता है नज़रबंदी। नज़रबंदी कहें तो इसका मतलब आ, कि किसी व्यक्ति के ऊपर ऐसी कड़ी नज़र रखना, उसको कुछ करने ही ना देना। जैसे कि आप देख सकते हैं भारत में जो कोरोना वायरस में जो लॉकडाउन था, लॉकडाउन के दौरान जो है कैसी कड़ी नज़र रख रहे थे जो हमारे पुलिस वाले जवान हैं, तो उस उसको हम बोलेंगे इंटर्नमेंट, ठीक है, इंटर्नमेंट उसको बोलते हैं। दोस्तों हमारा थर्टींथ नंबर पे है an unhanded device resorted to in order to justify misconduct, यानी कि किसी को ठगने की जो प्रक्रिया होती है उसको क्या बोला जाता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B manoeuvre. Manoeuvre इसका राइट आंसर हो जाएगा। और एक एक करके हम सभी ऑप्शंस को देख लेते हैं। ऑप्शन नंबर ए है हमारे पास सबटरफ्यूज। सबटरफ्यूज का मतलब होता है छल, इसका मतलब होता है छल। क्या होता है? छल। उसके बाद हमारे पास हम आते हैं ऑप्शन नंबर सी पे स्ट्रेटेजम। स्ट्रेटेजम का मतलब भी होता है कपट करना, छल, ये इसका भी सेम वही है। कॉम्प्लिसिटी, कॉम्प्लिसिटी का मतलब होता है मिली भगत होना। आप देखते होंगे कि कोई क्राइम में बहुत सारे लोग आपस में मिले हुए होते हैं, मिली भगत, उसको हम बोलते हैं कॉम्प्लिसिटी।
अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट वन word substitution, जो कि है one who criticise popular beliefs which he thinks is mistaken और अनवाइज, यानी कि कोई ऐसा व्यक्ति जो कि पॉपुलर बिलीफ्स होते हैं, यानी कि जो बहुत सारे मतलब पॉपुलर विश्वास होते हैं उनको मतलब सच नहीं मानता है, उसको हम बोलेंगे क्या? इसका राइट आंसर हो जाएगा इम्पोस्टर। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है इम्पोस्टर। ऐसे व्यक्ति को इम्पोस्टर बोला जाता है। ऑप्शन नंबर ए में आप देख रहे हैं फिलिस्टाइन। फिलिस्टाइन का मतलब होता है ऐसा व्यक्ति जो कि कला संगीत का मतलब के बारे में इज्जत नहीं करता हो, उसको श्रेष्ठता नहीं देता हो, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं फिलिस्टाइन। ऑप्शन नंबर बी आप देख रहे हैं इकोनोक्लास्ट। इकोनोक्लास्ट का जो मतलब होता है वो होता है संस्कृति को ना मानने वाला व्यक्ति, जो अपनी संस्कृति को नहीं मानता है, ठीक है, अपने संस्कार को नहीं मानता है, उसको हम बोलते हैं इकोनोक्लास्ट। क्या बोलते हैं? इकोनोक्लास्ट। उसके बाद नेक्स्ट आता है cannibal, option number D. Cannibal का मतलब होता है जो कि ह्यूमन फ्लैश को खाता है, यानी कि मानव के मांस को खाता है, उसको कैनिबल बोला जाता है। उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट फिफ्टींथ जो है हमारे पास क्या है, इम्पॉसिबल टू डिस्क्राइब, यानी कि कोई ऐसी चीज, हाँ, कोई ऐसी चीज जो कि डिस्क्राइब नहीं की जा सके, ठीक है। जैसे कि आप जानते होंगे, हम बोलते हैं ना कि आप तो इतने महान हो, आपके बारे में कोई शब्द हमारे पास है ही नहीं बोलने के लिए। तो इम्पॉसिबल टू डिस्क्राइब जिसको हम क्या नहीं कर सकते हैं, जिसको हम बयां नहीं कर सकते हैं शब्दों में, तो उसको बोलते हैं इनएफेबल। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, इनएफेबल इसका आंसर होता है। आप देख सकते हैं ऑप्शन नंबर ए में लिखा है मेरिकुलस। मेरिकुलस का मतलब होता है जो चमत्कार, यानी कि एकदम चमत्कार से भरा हुआ, उसको हम बोलते हैं मेरिकुलस। ऑप्शन नंबर सी है स्टेपोंडस। स्टेपोंडस का मतलब होता है विशाल, बहुत बड़ा। क्या होता है? विशाल होता है इसका मतलब। और ऑप्शन नंबर डी आप देख सकते हैं अपेलिंग। अपेलिंग का मतलब होता है ऐसी चीज जिससे डर उत्पन्न होता है, ठीक है, तो जो डराती है उसको अपेलिंग बोला जाता है। और उसके बाद हमारे पास आता है सिक्सटीन्थ नंबर पे हम देखेंगे one who hides away on a ship to obtain a free passage, यानी कि कोई ऐसा व्यक्ति जो किसी शिप में छुप जाता है ताकि वह फ्री सफर कर पाए, क्या कर सके, फ्री सफर कर सके उसमें, तो उसको हम बोल सकते हैं स्टो अवे। स्टो अवे बोलते हैं। इसका right answer option number C हो जाएगा स्टो अवे। क्या हो जाएगा? स्टो अवे, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए में आप देख सकते हैं कंपोजिटर। कंपोजिटर का मतलब होता है कि कोई ऐसा व्यक्ति जो टाइपिंग वगैरह करता हो। Option number B stroker. Stroker का मतलब होता है कि जो स्टीम वाले इंजन होते हैं या स्टीम वाले ट्रेन्स होती हैं ना, स्टीम वाले शिप्स होते हैं, उनके अंदर जो फर्नेस की देखभाल करता है, फर्नेस को चलाता है, इसको स्ट्रोकर बोला जाता है। उसके बाद ऑप्शन नंबर डी है शिप राइट। शिप राइट का मतलब होता है कोई ऐसा व्यक्ति जो कि शिप को बनाता है, पोत बनाता है, उसको शिप राइट बोला जाता है। सेवनटीन्थ में आप देख सकते हैं Clues available at a scene, यानी कि किसी घटना स्थल पर, सीन का मतलब घटना स्थल पर कोई क्लू अवेलेबल होना। क्लू का मतलब कोई अगर आपको सुराग मिल जाता है तो उसको क्या बोलते हैं, उसको हम बोलेंगे सर्कमस्टेंशियल। क्या बोलेंगे? Circumstantial. Option number A is the right answer, circumstantial इसका आंसर होता है। ठीक है, अब ऑप्शन नंबर बी में आप देख सकते हैं डेरिवेटिव। डेरिवेटिव का मतलब वही जो कि किसी से व्युत्पन्न हो, जैसे कि आप फिजिक्स में देखते हैं एक होती है फंडामेंटल क्वांटिटी, दूसरी होती है डिराइव्ड क्वांटिटी। ठीक है, और उसके बाद ऑप्शन नंबर सी आप देख सकते हैं इन्फरेंशियल। इन्फरेंशियल का मतलब होता है अनुमानिक, यानी कि जो अनुमान से बोला गया है उसको अनुमानिक इन्फरेंशियल बोलते हैं। सजेस्टिव का मतलब वही क्या कि सलाह देता है जो। एटीन्थ है हमारे पास an unexpected piece of good fortune. इसका मतलब होता है कि एकदम अच्छी किस्मत होना, उसको बेनिवोलेंस बोला जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा बेनिवोलेंस। बेनिवोलेंस का मतलब भलाई भी होता है दोस्तों, ये याद रखिएगा। उसके बाद ऑप्शन ए में लिखा है विंडफॉल। विंडफॉल का मतलब होता है क्या, एकदम अचानक से आपको धन मिल जाना, उसको हम विंडफॉल बोलते हैं। उसके बाद बी ऑप्शन है फिलेंथ्रोपी। फिलेंथ्रोपी का मतलब होता है जो मानव जाति से प्रेम करता हो उसको फिलेंथ्रोपी बोलते हैं, ऐसे व्यक्ति को फिलेंथ्रोपिस्ट बोला जाता है। और आप देख सकते हैं ऑप्शन नंबर जो डी लिखा है वो है टर्न स्टाइल। टर्न स्टाइल का मतलब होता है जो आपने देखा होगा जो गेट होता है ना घूमने वाला गोल गोल, जिसमें से एक टाइम पे एक ही व्यक्ति आर पार जा सकता है, उसको हम बोलते हैं टर्न स्टाइल। ठीक है, अब नाइन्थ वाला हमारे पास क्या है, an emolument over and above fixed income और सैलरी, यानी कि किसी जो सैलरी होती है, सैलरी दबा के होना और काम कुछ ना होना, मतलब आराम की नौकरी जिसको हम बोल सकते हैं, वो होता है आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सैनिक्योर उसको बोलते हैं। यानी कि नौकरी तो आराम की है, सैलरी भी अच्छी मिल रही है, ठीक है, ऊपर से बोनस वोनस बहुत मिल रहा है, लेकिन काम बहुत कम है, तो उसको बोलते हैं सैनिक्योर हम बोलते हैं। ऑप्शन नंबर ए में लिखा है ऑनोरियम। क्या लिखा है? ऑनरेरियम। इसका मतलब होता है कि मान लो आप आ, किसी ने आपका काम किया और आपने उसको मनमाने तरीके से पैसे दे दिए, उसको ऑनरेरियम बोला जाता है। ऑप्शन नंबर सी है परक्यूसाइड। परक्यूसाइड का मतलब होता है कि जो आप समाज की मान लो सेवा कर रहे हैं, समाज सेवा से जो आपको फल मिलता है उसको परक्यूसाइड बोला जाता है, यानी कि समाज सेवा करने से जो आपको सुख सुविधाएं मिलती हैं उसको परक्यूसाइड बोलते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी है प्रीरोगेटिव। प्रीरोगेटिव का आ, मतलब होता है जो किसी व्यक्ति का एकदम विशेष अधिकार जो होता है उसको प्रीरोगेटिव बोलते हैं।
लास्ट देखते हैं आज का, ये है हमारा ट्वेंटी वाला, the animal of a particular region, यानी कि किसी पर्टिकुलर रीजन के जो एनिमल होते हैं उनको क्या बोला जाता है, ठीक है, the animals of a particular region. मान लो कोई पर्टिकुलर रीजन में कोई एनिमल होते हैं तो उसको क्या बोलते हैं आखिर, उसको बोलते हैं फ्योना, उसको बोला जाता है फूना, उसको बोला जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है, फ्यूना उसको बोलते हैं, ठीक है। जैसे कि आप मान लो राजस्थान में जो ऊँट होते हैं, क्योंकि वो पर्टिकुलर जगह पे होते हैं उसको फूना बोला जा सकता है। ऑप्शन नंबर ए में आप देख सकते हैं क्या है, फ्लोरा। फ्लोरा का मतलब भी वही होता है कि किसी पर्टिकुलर स्थान में पाए जाने वाले पेड़ पौधे आ जाते हैं। यहाँ पर क्या जाते हैं, पेड़ पौधे। और ऑप्शन नंबर बी है म्यूजियम। म्यूजियम का मतलब वही होता है कि जहाँ पर बहुत सारी कीमती वस्तुएं या आ, क्या रखे जाते हैं, ऐसा ऐसी जगह जहाँ पर कीमती वस्तुएं या बहुत पुरानी पुरानी चीज़ें रखी जाती हैं, ठीक है, उसको म्यूजियम बोला जाता है। उसके बाद जू आप जानते ही हैं, चिड़ियाघर होता है।